नमस्ते मैं हूँ मा और आप देख रहे हैं दिललन टॉप दिल्ली में स्नैचिंग आम है आया दिन बदमाश किसी का फोन छीन लेते हैं तो किसी का पर्स अब एक और स्नैचिंग का मामला सामने आये लेकिन इस बार ये स्नैचिंग किसी आम इनसान के साथ नहीं हुई है बलकि ये वारदात हुई है प्रधानमंत्री मोदी की भतीजी के साथ नाम है दम्यंती बेन प्रधानमंती नरेण मोदी के छोटे भाई प्रहलाद मोदी की बेटी हैं दिल्ली आया हुई थी इस कूटी सवार्दू बदमाशों ने सिविल लाइन से इलाके से इनका पर्ष छीन लिया और मौके से फरार हो गए इस मामले में दम्यंती ने F.I.R. तो दश करवाई है पर अभी बदमाशों का कुछ पता नहीं चला दम्यंती ने बताया पर्ष में अलमोस 50-60 थाउजन केस्ट था मेरा क्या हम लोग गुमने गए थे तो थोड़ा केश हात में रखा था और मेरे सारे आदार कार्ड डैबिग कार्ड लाइसेंस बचों का बचों का भी अदार कार्ड था और मोबाल से मेरे तो अच्छा आपको अभी एरपोर्ट भी अभी यहां से मुझे अम्दाबाद का फ्लाइट लेना है और मुझे यहां से जाने के लिए फिर अम्दाबाद जाने के लिए मुझे आईडी काट लगेगे एरपोर्ट स्टेशन भी मेरे तो टिकेट सब वहां पर उसी में था मूबाल में कुछ दिखाई नहीं दो बच्चे थे बच्चे जैसे 17 से 18 साल की एज के दो लड़के थे जो सामने से आए और पर्स इंटे ऐसे गए जैसे विदिन अ सेकेंड वो लोग गाया है दम्यंदी के मुताबिक वो बारक टूबर की सूबा ही अमरित सर से दिल्ली आई थी पूरे परिवार को गुजराती समाज भवन में रुकना था गुजराती समाज भवन के गेट पर ओर्तों से उतरते समय स्कूटी सवार 17-18 साल के दो लड़के आए और पर्स शीन कर भाग गए अब दम्यंदी बेन ने केस दर्श करवा दिया है लेकिन फिलाल पुलिस खाली हाथ है आज तक की पत्रकाय अनुज मिश्रा के मुताबिक जिस जगह ये वारदात हुई है वो वी आईपी लाका है दिल्ली के मुख मंत्री से लेकर लेटेन जनरल तक का घर इसी लाके में बावजोद इसके बदमाश यहां से स्नैचिंग करने में सफल रहे इस पूरे मुद्धे पर आपकी कह रहा हैं कॉमेंट सेक्षिय में ज़रूर बताए अगर आपे वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को लाइक कर दे यूटूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही गूगल प्ले स्टोर से हमारा एंड्रोइड अप भी डाउनलोड करें थैंक यू अर्यदा आपे लाइकी बताइब करोर से हमारा आपियोंनलोड से कि एंक प्ले स्टोर यूट decor करें पर देख रहे हैं थे भी गादिए बता आपेंुक इंक एमारा आपें स्टोर पर दो खीना से जलै, काल भादर आमे म।